जय हिंद दोस्तों, आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल अपना वर्ल्ड फैक्ट में स्वागत है। इससे पहले हम पिछले वाले वीडियो में कर चुके थे, चलिए हम आज यहाँ से आगे बढ़ते हैं। तो आइए हम फिर स्टार्ट करते हैं सेशन को। शनि ग्रह, इसके वायुमंडल में बृहस्पति के समान बहुत सी गैसें पाई जाती है। इसी कारण इसे गैसों का गोला ग्रह भी कहते हैं। शनि का ऊपरी वायुमंडल पीली अमोनिया कणों की परत से घिरा है, जिससे यह पीले रंग का दिखाई देता है। यह सबसे कम घनत्व वाला ग्रह है। इसका घनत्व 0.7 किलोग्राम सेंटीमीटर क्यूब है। कम घनत्व के कारण यह पानी में नहीं डूबेगा। इस ग्रह के चारों ओर सात छल्ले वलय हैं, जिन्हें A B C D E F G कहते हैं। ये वलय इसी ग्रह के टुकड़े हैं जो शनि के गुरुत्वाकर्षण के कारण इसी के समीप रहते हैं। इन छल्लों के कारण ही शनि को आकाशगंगा सदृश ग्रह कहते हैं। लगभग प्रत्येक 14.7 वर्ष में एक खगोलीय घटना में शनि के छल्ले कुछ समय के लिए लुप्त प्रतीत होते हैं, जिसे रिंग क्रॉसिंग की घटना कहते हैं। मतलब शनि ग्रह है जिसमें रिंग क्रॉसिंग की घटना होता है। शनि के बासठ उपग्रहों में से इक्कीस उपग्रहों को मान्यता प्राप्त है। अतः सर्वाधिक उपग्रहों वाले ग्रह की संख्या में शनि का स्थान प्रथम हो जाता है, क्योंकि वर्तमान में शनि के पास सबसे ज़्यादा बेरासी उपग्रह हैं। शनि के पास सबसे ज़्यादा बेरासी उपग्रह हैं। टाइटन शनि का सबसे बड़ा उपग्रह है, जिसका आकार लगभग बुध के समान है। एसेंडेलस नामक उपग्रह एक सक्रिय ज्वालामुखी है। फोबो उपग्रह शनि के अन्य उपग्रहों की अपेक्षा विपरीत दिशा में परिभ्रमण करता है। पायनियर एवं कैसिनी यान शक्ति ग्रह के अन्वेषण हेतु भेजे गए प्रमुख अंतरिक्ष यान हैं। अरुण यूरेनस। अरुण ग्रह की खोज सर विलियम हर्शेल ने तेरह मार्च अठा सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में की थी। इसे आधुनिक ग्रह कहते हैं।
यह अपने अक्ष पर इतना झुका हुआ है लगभग बिरासी डिग्री की इसे लेटा हुआ दिखाई देता है, जिसके कारण इसे लेटा हुआ ग्रह कहते हैं। द्वितीय लेटा हुआ ग्रह शुक्र को कहते हैं। इस ग्रह पर मीथेन की अधिकता होने के कारण हरा दिखाई देता है। यह अपने अक्ष पर उल्टा घूर्णन करता है, जिस कारण वहाँ सूर्योदय पश्चिम में होता है। यह आकार में तीसरा बड़ा ग्रह है तथा सूर्य से दूरी में सातवां है। इस ग्रह के भी पाँच वलय हैं। इसके सत्ताईस अज्ञात उपग्रह हैं, जिसमें ट्रिटेनिया सबसे बड़ा है। वरुण, नेपच्यून। इसकी खोज 1846 ईस्वी में जॉन गार्ले ने की थी। इस पर भी मीथेन की अधिकता होती है, जिससे यह नीला दिखाई देता है, इसलिए इसे अरुण का भाग कहते हैं। यह सबसे दूरी पर स्थित है। यह सूर्य की परिक्रमा में सबसे ज़्यादा समय एक सौ पैंसठ वर्ष लगता है। यह सबसे ठंडा वाला ग्रह है। चौदह अज्ञात उपग्रह हैं। इसके ट्राइटन सबसे प्रमुख हैं। ट्राइटन पर उष्ण उष्णोत्स गीजर के प्रमाण मिले हैं। परिक्रमण रिवोल्यूशन। ग्रह द्वारा सूर्य का चक्कर लगाना परिक्रमण कहलाता है। परिक्रमण के कारण ही वर्ष की घटना होती है। परिभ्रमण सूर्य घूर्णन करता है। रोटेशन अपने अक्ष पर चक्कर लगा लगाना घूर्णन कहलाता है। दिन और रात की घटना घूर्णन के कारण होता है। दिन और रात के जो घटना है वो परिभ्रमण यानी घूर्णन के कारण होता है। और वर्ष की घटना जो होता है वो परिक्रमण के कारण होता है, रिवोल्यूशन। इसको याद रखिएगा, ये इम्पोर्टेंट पॉइंट है। ग्रहों के नाम परिक्रमण सदी का फेरा, परिभ्रमण लट्टू। बुध अठासी दिन उनसठ दिन, शुक्र दो सौ चौबीस दिन दो सौ तैंतालीस दिन, पृथ्वी तीन सौ पैंसठ दिन चौबीस घंटा, मंगल छः सौ सतासी दिन पच्चीस घंटा, बृहस्पति बारह वर्ष नौ पॉइंट पाँच घंटा।
शनि उनतीस वर्ष दस घंटे, अरुण चौरासी वर्ष अठारह घंटे, वरुण एक सौ पैंसठ वर्ष सोलह घंटे। ग्रहों के रंग, बुध का रंग ग्रे होता है, शुक्र का रंग येलो, पृथ्वी ब्लू, मंगल लाल और भूरा दोनों होता है। Brihaspati orange white band, Shani gold colour का होता है, अरुण ब्लू और ग्रीन दोनों, वरुण ब्लू। दूसरे ग्रहों पर भेजे गए कृत्रिम उपग्रह, पहला सूर्य, पार्कर पायनियर आदित्य बुध पर भेजा गया है, मेरिनर मैसेंजर, शुक्र पर वेना वेनेस मैगलेन, पृथ्वी पर स्पुतनिक। चलिए आज के लिए इतना ही, फिर हम इससे आगे अगला वीडियो में बढ़ेंगे। अगर आप लोग चैनल पर नए होंगे तो चैनल के सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, अगर वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। थैंक यू, धन्यवाद।